नमस्कार, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की और कुछ IMPORTANT OBJECTIVE QUESTION के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, a semiconductor has normally dash number of valency electron. एक सेमीकंडक्टर में कितनी नंबर ऑफ वैलेंसी इलेक्ट्रॉन होता है? एक ही वैलेंसी इलेक्ट्रॉन होता है या फिर दो होता है या फिर तीन होता है या फिर चार होता है? तो इसका आंसर होगा किसी भी सेमीकंडक्टर में चार नंबर ऑफ वैलेंसी इलेक्ट्रॉन होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। तो देखो ये वैलेंसी इलेक्ट्रॉन क्या होता है। देखो किसी भी एटम की सबसे बाहर में जो सेल होता है उस सेल में जितना इलेक्ट्रॉन होता है उसको क्या कहते हैं, उस एटम की वैलेंसी इलेक्ट्रॉन। जैसे कि देखो ये हमारा सिलिकॉन एटम है, ये हमारा एक सेमीकंडक्टर है। तो ये जो सिलिकॉन है इसके बाहर में देखो वन टू थ्री और फोर, तो इसलिए ये जो सेमीकंडक्टर है सिलिकॉन सेमीकंडक्टर, इसकी वैलेंसी इलेक्ट्रॉन भी चार है। हम सब जानते हैं जर्मेनियम भी एक सेमीकंडक्टर है, इसका भी जो आउटर मोस्ट सेल होता है इसमें देखो वन टू थ्री और फोर, इसके भी आउटर मोस्ट सेल में चार ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसीलिए जितने भी सेमीकंडक्टर होते हैं सबके वैलेंसी इलेक्ट्रॉन कितना होता है, चार ही होते हैं। तो option number four is the correct answer. और उसके साथ ये भी याद रखो, देखो जो कंडक्टर होते हैं और जो इंसुलेटर होते हैं, कंडक्टर में हमारा वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से कम होता है हमें हमेशा, और जो इंसुलेटर होते हैं इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन हमेशा चार से ज़्यादा होता है। यह भी आपको याद रखना होगा। जो सेमीकंडक्टर होते हैं उनकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार रहता है, और जो कंडक्टर होते हैं उनकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से कम होता है, और जो इंसुलेटर होते हैं उनकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से ज़्यादा होता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। Then, then देखो next question, output of a single solar cell is about. एक सिंगल सोलार सेल से हमें कितनी वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज कितनी मिलता है? 0.5 वोल्ट मिलता है, या फिर 10 वोल्ट मिलता है, या फिर 50 वोल्ट मिलता है, या फिर नॉन ऑफ this. तो इसका आंसर होगा, तो इसका आंसर होगा देखो एक सिंगल सोलार सेल में हमें 0.5 वोल्ट ही आउटपुट वोल्टेज मिलता है। तो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो ये होता है एक सिंगल सोलार सेल और इसमें हमें 0.5 वोल्ट ही आउटपुट मिलता है। और एक से ज़्यादा सोलार सेल को मिलकर हमें एक सोलार मॉड्यूल मिलता है, और एक से ज़्यादा सोलार मॉड्यूल मिलकर एक सोलार एरे मिलता है। यह आपको याद रखना होगा। सोलार सेल मिलकर सोलार मॉड्यूल बनता है और सोलार मॉड्यूल मिलकर सोलार एरे बनता है। तो और एक सिंगल सोलार सेल में हमें 0.5 वोल्ट ही मिलता है। तो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, Which factor depends on the resistivity of a conductor. देखो किसी भी कंडक्टर की जो रेजिस्टिविटी होता है वह चार में से किस पर डिपेंड करता है। देखो जो रेजिस्टिविटी रो होता है इसका फॉर्मूला आता है resistivity rho is equal to resistance, उस कंडक्टर की रेजिस्टेंस इंटू उस कंडक्टर की area of cross section divide by उसकी लेंथ, जो कंडक्टर होता है उसका लेंथ। तो देखो ऑप्शन वन क्या है, रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर, तो रेजिस्टेंस के ऊपर डिपेंड करता है तो ये इस पर डिपेंड करता है। उसके बाद ऑप्शन टू देखो, area of the conductor, area of the conductor के ऊपर भी डिपेंड करता है। उसके बाद length of the conductor, length of the conductor के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, जो रेजिस्टिविटी होता है ये रेजिस्टेंस के ऊपर भी डिपेंड करता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के ऊपर भी डिपेंड करता है और लेंथ ऑफ द कंडक्टर के ऊपर भी डिपेंड करता है। इसलिए इसका आंसर होगा ऑल ऑफ these. Answer में नॉन ऑफ these है, ये रॉन्ग आंसर है, ऑल ऑफ these होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, a household energy meter is a. देखो घर में जो एनर्जी मीटर होता है वो एक इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट है या फिर रिकॉर्डिंग टाइप या फिर इंटीग्रेटिंग टाइप या फिर नॉन ऑफ these. तो इसका आंसर होगा जो घर में जो एनर्जी मीटर होता है वो हमारा एक इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट होता है। ऑप्शन नंबर थ्री होगा इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि ये जो एनर्जी मीटर होता है इसमें लॉन्ग टाइम के लिए हम एक महीने में कितना एनर्जी कंजम्पशन एक घर में किया जाता है सारे के सारे एक, एक महीना के डाटा को वो क्या करता है सेव सेव करके रखता है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, integrating type instrument. Option number three होगा इसका करेक्ट आंसर। और जो हमारा वोल्ट मीटर एमीटर होते हैं वो हमारा सब सारे के सारे क्या होता है, इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, जो एनर्जी मीटर होता है वो एक इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है। Option number three is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थ वायर और ग्राउंड वायर मेड बाय। देखो जो अर्थिंग वायर होता है या फिर ग्राउंड वायर होता है वो कॉपर का होता है या फिर एल्यूमिनियम का होता है या फिर आयरन का होता है या फिर गैल्वानाइज्ड आयरन जीआई का होता है। तो इसका आंसर होगा अर्थिंग वायर या फिर ग्राउंड वायर हमारा जीआई का होता है, गैल्वानाइज्ड आयरन का। ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, peak value is equal to. देखो जो पीक वैल्यू होता है, peak value is equal to, peak value is equal to R M S value by peak factor होता है या फिर R M S value into form factor होता है या फिर R M S value by form factor होता है या फिर R M S value into peak factor होता है। तो देखो इसका आंसर होगा, देखो peak value is equal to, देखो जो पीक फैक्टर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, peak factor is equal to peak value divide by R M S value. तो इसी फॉर्मूला से हमें क्या मिलेगा, इसी फॉर्मूला से peak value is equal to peak factor into ये जो आर एम एस वैल्यू है इधर आ जाएगा तो आर एम एस वैल्यू होगा, तो peak value is equal to peak factor into R M S, R M S value. तो देखो R M S value into peak factor, ये होगा option number four is the correct answer. ठीक से देखो इसी फॉर्मूला से ये डिराइव होता है peak value is equal to R M S value into peak factor. Option number four होगा इसका करेक्ट आंसर।
देन देखो next question, the major heat loss in a steam power plant is. देखो एक स्टीम पावर प्लांट में सबसे ज़्यादा हीट लॉस कहाँ पर होता है? हीट चैम्बर में या फिर पेनस्टॉक में या फिर स्पिल वे में या फिर कंडेंसर में। तो इसका आंसर होगा देखो स्टीम पावर प्लांट में हमारा कंडेंसर में सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है। ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो ये होता है कंडेंसर। देखो जब हमारा स्टीम हाई प्रेशर स्टीम जो अल्टरनेटर होता है उसको घुमाने के बाद क्या होता है, ठीक से देखो जो अल्टरनेटर होता है जनरेटर या अल्टरनेटर होता है, हाई प्रेशर स्टीम क्या करता है ना उसको घुमाता है। घुमाने के बाद जो स्टीम निकल आता है कंडेंसर के बाद, कंडेंसर के पास, यहाँ पर क्या होता है ना जो स्टीम होता है उसमें हीट भी बहुत ज़्यादा रहता है और स्टीम के फॉर्म में रहता है। तो यहाँ पर कंडेंसर में क्या होता है ना जो स्टीम होता है वो वाटर में कन्वर्ट होता है और यहाँ पर क्या होता है मेजर जो हीट होता है वो लॉस होता है। जो स्टीम होता है वो वाटर में कन्वर्ट इसलिए होते हैं क्योंकि इसमें हीट को लॉसेस किया जाता है, इसीलिए जो कंडेंसर होता है इसमें ही सबसे ज़्यादा हमारा हीट लॉस होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। और जो ये पेनस्टॉक और स्पिल वे होते हैं ये हमारा hydro power, hydro electric power plant में रहते हैं, स्टीम पावर प्लांट में पेनस्टॉक स्पिल वे नहीं रहता है। तो इसका आंसर क्या होगा ना जो condenser, very very important question है, जो कंडेंसर होता है वो स्टीम पावर प्लांट का जो कंडेंसर होता है उसमें सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, the efficiency of a thermal power station. एक थर्मल पावर स्टेशन की एफिशिएंसी कितना रहता है? थर्टी एट परसेंट या फिर ट्वेंटी एट परसेंट या फिर फिफ्टी एट परसेंट, फिफ्टी परसेंट या फिर नन ऑफ दिस. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्मल पावर स्टेशन का एफिशिएंसी बहुत ही कम रहता है क्योंकि इसकी जो कंडेंसर होता है, ये जो इसका जो पिछले वाला क्वेश्चन देखो, ये जो हमारा स्टीम पावर प्लांट है ये भी हमारा एक थर्मल पावर प्लांट ही होता है। इसमें जो ये कंडेंसर होता है इसमें बहुत ज़्यादा पावर लॉस होता है, इसीलिए ये जो स्टीम पावर प्लांट है इसका एफिशिएंसी, ये जो स्टीम पावर प्लांट या फिर थर्मल पावर प्लांट होता है इसका एफिशिएंसी बहुत ही कम रहता है, जैसे कि ओनली 28% एफिशिएंसी रहता है हमारा थर्मल पावर प्लांट में। तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, two resistor are said to be connected in series when. देखो जब दो रजिस्टर सीरीज में कनेक्शन होते हैं, ये चार, देखो चार ऑप्शन में से कौन, जब दो रजिस्टर सीरीज में कनेक्शन होते हैं तो ये चार में से कौन सा कंडीशन बनता है। देखो सीरीज कनेक्शन होने के बाद दोनों में same current pass through the both. मान लो ये हमारा एक रजिस्टर है, ये और एक रजिस्टर है, दोनों सीरीज में कनेक्शन हुए हैं। अगर दोनों सीरीज में कनेक्शन होंगे तो दोनों में सेम अमाउंट ऑफ, ये जो रजिस्टर आर वन और ये are to, दोनों रजिस्टर में सेम करंट पास होगा या फिर दोनों में same voltage, same voltage drop होगा। आर वन में जितना वोल्टेज ड्रॉप होगा are to में भी उतना ही होगा, या फिर बोथ have same resistance, या फिर आर वन का रेजिस्टेंस वैल्यू जितना रहेगा are to का भी उतना ही रहेगा, या फिर नॉन ऑफ this. तो ये very very important important question देखो, जब दो रजिस्टर को हम सीरीज में कनेक्शन करते हैं, सीरीज सर्किट में क्या होता है ना, करंट का वैल्यू कांस्टेंट रहता, सेम रहता है, तो same current pass through of the both. ये एक रजिस्टर, ये और एक रजिस्टर, इधर से हम जितना जितना करंट फ्लो करेंगे, मान लो ये फाइव एम्पियर करंट फ्लो करते हैं, तो इस रजिस्टर के थ्रू भी फाइव एम्पियर करंट फ्लो होगा और इस रजिस्टर के थ्रू भी फाइव एम्पियर करंट ही फ्लो होगा। तो इसलिए ऑप्शन नंबर वन होता है इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, Ohm's law can not analyse in. देखो जो ओम्स लॉ होता है वो कैपेसिटर में हम एनालाइज नहीं कर सकते हैं, या फिर इंडक्टर में नहीं कर सकते हैं, या फिर रजिस्टर में, या फिर ट्रांजिस्टर में। देखो जो ओम्स लॉ होता है उसको हम कैपेसिटर में एनालाइज कर सकते हैं, इंडक्टर में भी कर सकते हैं, रजिस्टर में भी कर सकते हैं। जो ट्रांजिस्टर होता है, ये देखो ये ट्रांजिस्टर, इसमें हम ओम्स लॉ को एनालाइज नहीं कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, which of the following motor is use for traction work. देखो ट्रैक्शन वर्क में के लिए, ट्रैक्शन वर्क के लिए हम इनमें से कौन सा मोटर का यूज करते हैं, यूनिवर्सल मोटर का, या फिर डीसी सीरीज मोटर का, या फिर सिंक्रोनस मोटर का, या फिर थ्री फेज इंडक्शन मोटर का। तो इसका आंसर होगा ट्रैक्शन के लिए आज भी हम डीसी सीरीज मोटर का ही यूज किया करते हैं। तो option number two is the correct answer, क्योंकि जो डीसी सीरीज मोटर होता है इसका स्टार्टिंग टर्क, स्टार्टिंग टर्क सबसे ज़्यादा रहता है, हाई स्टार्टिंग टर्क रहता है, इसीलिए इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन मीन्स रेलवे में, रेलवे में हम डीसी सीरीज मोटर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। और ये होता है यूनिवर्सल मोटर, मीन्स एसी में भी चलता है और डीसी में भी चलता है। और ये सिंक्रोनस मोटर मीन्स इसका ये सिंक्रोनस स्पीड में घूमता है, और ये थ्री फेज इंडक्शन मोटर। तो इसका आंसर क्या होगा ना, जो ट्रैक्शन के लिए हम डीसी सीरीज मोटर का यूज करते हैं रेलवे में, तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, Pelton turbine is suitable for. देखो जो टर्बाइन होता है नॉर्मली थ्री टाइप का होता है, एक होता है कैप्लन, दूसरा होता है फ्रांसिस, तीसरा होता है पेल्टन। ये जो पेल्टन टाइप होता है टर्बाइन, ये हाई हेड के लिए सुइटेबल होता है, या फिर लो हेड, या फिर हाई लो दोनों के लिए, या फिर none of this. Very very important question. जो पेल्टन टाइप होता है ये हमारा हाई हेड के लिए, ज़्यादा हाइट के लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। लगभग तीन थ्री हंड्रेड मीटर से जब रहता है तब हम पेल्टन टाइप टर्बाइन का यूज करते हैं। अगर उससे कम रहता है तो फ्रांसिस टाइप का यूज किया जाता है, और उससे भी अगर कम रहता है तो कैप्लन टाइप टर्बाइन का यूज किया जाता है। ये आपको याद रखना होगा। तो इसीलिए और एक बात देखो, ये जो कैप्लन टाइप होता है इसको लगभग फिफ्टी मीटर के आसपास तक ही यूज किया जाता है, और जो हमारा फ्रांसिस टाइप होता है वो थ्री फोर हंड्रेड मीटर के आसपास तक यूज किया जाता है, और उससे अगर ज़्यादा होता है तो उस टाइम हम क्या करते हैं ना, पेल्टन टाइप टर्बाइन का यूज किया जाता है। तो हाई हेड के लिए हम पेल्टन टाइप टर्बाइन का यूज करते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में।
देन देखो next question, power transformer are design to have maximum efficiency at dash of full load. देखो जो पावर ट्रांसफार्मर होता है उसका मैक्सिमम एफिशिएंसी फुल लोड की कितनी परसेंट में होता है? फुल लोड क्या फुल लोड में ही मैक्सिमम एफिशिएंसी होता है पावर ट्रांसफार्मर की, या फिर फुल लोड की 50% में मैक्सिमम एफिशिएंसी होता है, या फिर फुल लोड की 70% में होता है, या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर होगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो पावर ट्रांसफार्मर होता है उसकी फुल लोड की 50% में ही मैक्सिमम एफिशिएंसी होता है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर 2 होगा इसका correct answer. Very very important question. Then देखो next question, function of shunt in an emitter. एक एमीटर में जो शंट का यूज करते हैं उसका काम क्या होता है? वो करंट को बाईपास करता है, या फिर उस एमीटर की सेंसिटिविटी को इंक्रीज करता है, या फिर एमीटर की रेजिस्टेंस को इंक्रीज करता है, या फिर नन ऑफ these. तो इसका आंसर होगा एमीटर में जो शंट का यूज किया जाता है उसका मेन कारण क्या होता है ना, करंट को वो बाईपास करता है। ऑप्शन नंबर 1 होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो मान लो ये हमारा एक एमीटर है, इसके पैरेलल में हम क्या करेंगे, एक रजिस्टर को यूज करेंगे जिसको हम इसको ही सेंट शंट कहते हैं। ये जो शंट है एमीटर के पैरेलल में क्यों यूज किया जाता है ना, जो एमीटर होता है इसका कैपेसिटी को इंक्रीज करने के लिए। मान लो ये जो एमीटर है ये पाँच फाइव एम्पियर तक ही करंट को मेजर करता है। अगर हमें इससे ज़्यादा करंट को मेजर करना होता है 6 एम्पियर या फिर 7 एम्पियर, उस कंडीशन में हम क्या करते हैं ना, इस एमीटर की पैरेलल में एक लो रेजिस्टेंस वाला लो रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं और इसी रेजिस्टेंस को क्या कहते हैं, शंट कहते हैं। और इसका काम क्या होता है ना, बाईपास दी करंट, जो करंट आता है उसको बाईपास कर, इस पैरेलल सर्किट में बाईपास करता है। तो इसीलिए देखो जो शंट होता है एमीटर में वो करंट को बाईपास करता है। ऑप्शन नंबर 1 होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, a reverse biased PN junction has a resistance about. देखो एक होता है हमारा फॉरवर्ड बायस्ड कंडीशन, दूसरा होता है रिवर्स बायस्ड कंडीशन। तो ये जो रिवर्स बायस्ड कंडीशन में रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना रहता है, ओम रहता है या फिर किलो ओम में रहता है या फिर मेगा ओम में रहता है या फिर नन ऑफ this. तो देखो हम सभी जानते हैं जो डायोड होता है, डायोड की देखो मान लो ये हमारा एक डायोड है, मान लो ये हमारा एक डायोड है, डायोड की ये साइड होता है पॉजिटिव साइड और ये होता है नेगेटिव साइड। जब हम डायोड की पॉजिटिव को बैटरी के पॉजिटिव के साथ और जो डायोड के नेगेटिव को बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्शन करते हैं, ये होता है फॉरवर्ड बायस्ड। और इसी कंडीशन में करंट आसानी से फ्लो होता है, मीन्स रेजिस्टेंस का वैल्यू कम रहता है। और जब हम उल्टा कनेक्शन करते हैं, जैसे कि देखो हम सब जानते हैं ये पॉजिटिव साइड और ये नेगेटिव साइड है, लेकिन यहाँ पर कनेक्शन देखो पॉजिटिव हुआ है नेगेटिव के साथ और नेगेटिव हुआ है पॉजिटिव के साथ, इसको क्या कहते हैं, रिवर्स बायस। और इस रिवर्स बायस कंडीशन में करंट फ्लो नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि रेजिस्टेंस का वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए जो रिवर्स बायस कंडीशन होता है उसमें रेजिस्टेंस का वैल्यू मेगा ओम में आता है। ऑप्शन नंबर 3 होगा इसका करेक्ट आंसर।
और जब फॉरवर्ड बायस्ड कंडीशन में रहता है मीन्स आसानी से करंट फ्लो होता है, उस कंडीशन में रेजिस्टेंस का वैल्यू बहुत कम रहता है। तो इसलिए इस इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ना, रिवर्स बायस्ड कंडीशन में रेजिस्टेंस का वैल्यू मेगा ओम में आता है, ऑप्शन नंबर थ्री होगा इसका करेक्ट आंसर। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।